ये क्रीम हमारे चेहरे को खूबसूरत, सुंदर और अच्छा बनाता है। और जैसे कि अगर किसी के चेहरे पर छैया हो जाता है, छैया आपने देखा होगा कि जैसे कि किसी के चेहरे पर दाने दाने सा नाक के साइड में या फिर कान के साइड में या फिर हम कह सकते हैं गाल के साइड में या फिर आँख के साइड में छैया हो जाता है। जैसे कि जो छैया होता है, ये तीन प्रकार का छैया होता है। तो ये तीनों प्रकार का जो छैया होता है, ये तीनों प्रकार की छैया की प्रॉब्लम को ठीक करता है। और जैसे कि अगर किसी के चेहरे पर दाग धब्बे या पिंपल्स या फिर acne की समस्या रहता है तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक करता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस क्रीम का उपयोग चेहरे पर और क्या दिक्कत और क्या समस्या रहता है या फिर फेस से रिलेटेड किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या हो जाने पर हम ये जो क्रीम है अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। इस क्रीम को लगाना कैसे होता है, ये क्रीम का यूज़ क्या होता है, इस क्रीम का क्या साइड इफ़ेक्ट होता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। कौन ये क्रीम चेहरे पर अप्लाई कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है, इसके बारे में आज हम आपको जानकारी देंगे। जैसे कि अगर किसी के चेहरे पर पिंपल्स या फिर acne की समस्या है, जैसे कि पिंपल्स और acne की समस्या आजकल काफ़ी ज़्यादा देखा जा रहा है। जैसे कि हर किसी के चेहरे पर आपने देखा होगा पिंपल्स और acne की समस्या ये होता रहता है। आप बहुत सारा क्रीम, बहुत सारी मेडिसिन, बहुत सारा syrup पी लेते हैं, उसके बाद में भी जो आपके फेस पर acne की समस्या रहता है ये ठीक नहीं होता है। कंटिन्यू आपके चेहरे पर यानी पिंपल्स और acne की समस्या जो होता रहता है, तब ये क्रीम जो पिंपल्स और acne की समस्या रहता है, इन सारी समस्याओं को ठीक कर देता है। और जैसे कि इस क्रीम का जो उपयोग है, आपको हमने बता दिया पिंपल्स और acne की समस्या को ये जड़ से खत्म कर देता है। और जैसे कि जैसे कि जब किसी के फेस पर पिंपल्स या फिर acne की समस्या रहता है, जब वो ठीक हो जाता है, उसके बाद में आपने देखा होगा कि अगर किसी के चेहरे पर पिंपल्स या फिर acne की समस्या रहता है तो उसमें क्या होता है, उसके फेस पर दाग पड़ पड़ जाते हैं।
और
जहां पर पिंपल्स और acne की प्रॉब्लम रहता है वहां पर दाग पड़ जाते हैं, जिससे जो उसके फेस पर अजीब तरह से उसे महसूस होता है, उसका चेहरा है जो अजीब तरह से दिखने लगता है। तो ये दाग धब्बे का जो पिंपल्स के कारण या फिर वैसे किसी कारण से अगर उसके चेहरे पर दाग धब्बे की समस्या रहता है तो उसे भी ये ठीक करने का काम करता है। ये आयुर्वेदिक क्रीम होता है, ये काफ़ी अच्छा क्रीम होता है। ये आपको सात दिन के अंदर ही इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। और जैसे कि जब किसी के फेस पर छैया हो जाता है, छैया आपने देखा होगा, ये आपके नाक के, के साइड पे हो सकता है, नाक के बगल हो सकता है, आँख के साइड पे हो सकता है, मत्थे के साइड पे हो सकता है, गाल के साइड पे हो, हो सकता है, या फिर आपके ओठ के पास में भी छैया का प्रॉब्लम हो सकता है। आप जैसे कि आपको पता है छैया का जो प्रकार है ये कई प्रकार का छैया होता है और ये छैया का जो समस्या है उसे भी ठीक करने का काम करता है। किसी भी प्रकार का अगर आपके फेस पर छैया की समस्या है तो उसे भी ये ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि एक बार हम आपको फिर से बता देते हैं, ये आपके फेस पर पिंपल्स या फिर acne की समस्या रहता है। जैसे कि अगर आपके फेस पर पिंपल्स या फिर acne की समस्या काफ़ी दिनों से, काफ़ी महीनों से, काफ़ी लंबे समय से होता रहता है तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक करता है। या फिर पिंपल्स या फिर acne की समस्या ठीक हो जाने के बाद में अगर आपके फे, फेस पर दाग धब्बे की समस्या रहता है तो उस समस्या को भी ये ठीक करता है आपके फेस से। और जैसे कि ये क्रीम आपके जो चेहरे पर का समस्या रहता है तो ये छैया की समस्या को भी ठीक करता है।
छैया और
जैसे कि ये क्रीम आपके चेहरे को ग्लो करता है, यानी जो आपके चेहरा है उसमें ग्लो करता है। ये आपके चेहरे को खूबसूरत, सुंदर और अच्छा बनाता है, जिससे आपका जो चेहरा है वो ग्लो करने लगता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये जो क्रीम है ये आप अपने फेस पर कैसे अप्लाई करना होता है। जैसे कि ये क्रीम लगाने से पहले आप अपने फेस को धुलें, धुलने के बाद में आप अपने फेस को साफ तौलिया से पोंछें। पोंछने के बाद में ये क्रीम आप अपनी उंगली में लेके आप अपने पूरे फेस पर अप्लाई करें। ये क्रीम आपको दिन में दो से तीन बार अप्लाई करना होता है। ये क्रीम आप लगाने के बाद में आपको धूप के संपर्क में नहीं जाना होता है। ये क्रीम काफ़ी अच्छा क्रीम होता है। ये क्रीम आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा या फिर आपके जो मार्केट है, यानी जो आपका चौराहा है, जो आपका मोहल्ला है, उसमें भी आप पता करिए, आपको ये किसी भी आपको मेडिकल स्टोर पर भी मिल जाएगा या फिर आपके जो मार्केट है उसमें भी आपको आसानी से मिल जाएगा। इसके अलावा यदि आपके फेस पर और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist से जरूर संपर्क करें। उसके बाद में कोई दवा, कोई भी मेडिसिन लें। कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें।